Welcome back friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के सामने बीपीएससी टायर ठीक रही इंपॉर्टेंस एमसीक्यू लेके आया हूँ Mathematics के लिए। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ पीजीटी Mathematics का क्वेश्चंस। तो first of all question is now, let A equal to curly bracket one two three four and R equal to देख ले ये दिया हुआ है। तो be are relation on A then R is. तो फ्रेंड्स अगर आप लोग फोकस करेंगे तो देखिए वन वन यहाँ पर है, यहाँ पे क्या टू टू है, यहाँ पे थ्री थ्री है, यहाँ पर क्या फोर फोर है। क्लियर है? और ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे रिफ्लेक्सिव का इक्वेशंस क्या होता है, यानी कि अगर ए है या फिर बी बी है, यानी दोनों अगर सेम रहता है तो उसे हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्सिव। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो गया, यानी ये रिफ्लेक्सिव हो गया। क्लियर है? I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्लियर है? And next question, let function n equal to natural number be are defined as function of x equal to 3x, choose the correct answer. तो फ्रेंड्स आप लोग को देखिए यहाँ पे थ्री एक्स है, क्लियर है? तो आप लोग क्या कर सकते हैं, three x one equal to three x two भी लिख सकते हैं। क्लियर है? तो ये देखा जाए तो वन वन और ऑन टू दोनों होगा, तो राइट आंसर क्या होगा, one one and onto होगा। तो राइट आंसर क्या होगा, option number B. And very next question is now. तो चलिए फ्रेंड्स इसमें एफ इनवर्स निकालना है, तो हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, जो फंक्शन दिया वहाँ हम लोग वाई मान लेंगे। तो वाई इक्वल टू क्या हो गया, देखिए थ्री एक्स माइनस सेवन कर दिया। क्लियर है? अब फ्रेंड्स क्या करेंगे, y plus seven equal to हम लोग लिखेंगे थ्री एक्स। क्या लिखेंगे, थ्री एक्स। हम लोग एक्स का वैल्यू ज्ञात करेंगे तो क्या होगा फ्रेंड्स, देखिए y plus seven by three. लेकिन अब आप लोग फोकस ध्यान से कीजिएगा, तो यहाँ पे एफ इनवर्स एक्स में निकालना था, तो फ्रेंड्स जहाँ पे वाई है वहाँ पे हम लोग एक्स कर देंगे, यानी कि x plus seven by three, ये आपका आंसर हो गया। यानी कि देखा है तो आंसर क्या हो गया, x plus seven by three, option number A is the right answer. And very next question is now. तो देखिए friends four question number five, let function be a relation R to R. तो फ्रेंड्स आपको इसमें आप लोगों को निकालना है एफ ओ एफ निकालना है, तो सिंपल में आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। चलिए मैं निकाल देता हूँ। देखिए आप लोग को एफ ओ एफ निकालना ना, तो आप क्या कीजिए, देखिए यहाँ पे क्या दिया थ्री माइनस एक्स क्यू दिया हुआ, क्लियर है? और ऑलरेडी फ्रेंड्स इसका दिया एक्स पर पावर वन बाई थ्री दिया, क्लियर है? और यहाँ पे देखेंगे एफ ओ एफ निकालना, तो इसमें क्या कीजिए एक्स पर पावर थ्री है, क्लियर है? और इसे भी एक्स पर पावर थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देख रहे हैं तो राइट आंसर क्या होगा, option number A is the right answer. And next question, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखता है, the value of sine cot inverse plus tan inverse. तो फ्रेंड्स ऑलरेडी हम लोग जानते हैं, देखिए tan inverse A plus cot inverse A equal to होता है पाई बाई टू होता है, तो यहाँ पे आ गया साइन पाई बाई टू। अब साइन पाई बाई टू का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो आंसर क्या होगा, सी होगा। And very next question is now, principal value of cos inverse minus one by two. Friends already आप लोग जानते हैं तो कॉस इनवर्स का जो वैल्यू होता है माइनस वन से जीरो तक होता है, क्लियर है? तो इसके अकॉर्डिंग देखा है तो आप लोग को पाई में से माइनस करना पड़ेगा। ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे वन बाई टू किसका वैल्यू है, तो ये होता है सिक्सटी का। सिक्सटी का लोग क्या लिखते हैं, पाई बाई थ्री लिखते हैं। क्या लिखते हैं, पाई बाई थ्री। तो इसे सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, pi by two pi by three. तो ऑप्शन नंबर क्या आएगा, C answer.
And next question देखिए tan inverse root three minus sec inverse minus two is equal to तो फ्रेंड्स आप लोग कुछ नहीं करना, देखिए first of all tan inverse root three तो रूट थ्री वैल्यू होता है आपका सिक्सटी का तो सिक्सटी का लिखते हैं पाई बाई थ्री लिखेंगे। अब देखिए सेक इनवर्स है तो सेक इनवर्स में आप लोग को ऑलरेडी पता होगा माइनस हम लोग करते हैं पाई से तो यानी पाई माइनस अब माइनस टू जो वैल्यू होता है पाई बाई थ्री का होता है, किसका होता है? पाई बाई थ्री का होता है। अब फ्रेंड्स से हम लोग सॉल्व करेंगे, देखिए पाई बाई थ्री है और यहाँ पे क्या आ जाएगा? टू पाई बाई थ्री आएगा। तो इससे अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो माइनस पाई बाई थ्री आएगा, माइनस पाई बाई थ्री। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा तो option number A is the right answer. And very next question is now. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या लिख रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो फ्रेंड्स इसे आप लोग को सॉल्व करना है, देखिए साइन लिख रहा है ये और यहाँ पे लिख रहा है आपका पाई बाई थ्री लिख रहा है, क्लियर है। अब देखिए sine inverse minus one by two लिख रहा, तो फ्रेंड्स आप लोगों को क्या करना है, मैं आप लोगों को कंसेप्ट बताता हूँ। आगे आप लोग को ये जानना पड़ेगा माइनस वन बाई टू क्या होता है, तो माइनस माइनस में प्लस हो जाएगा और वन बाई टू होता है पाई बाई सिक्स का वैल्यू, तो यहाँ पे डायरेक्टली लिख देंगे पाई बाई सिक्स। अब इसका फ्रेंड्स हम लोग क्या करेंगे ना, फ्रैक्शन ऑफ ऐड करेंगे, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा टू पाई बाई यानी कि थ्री पाई बाई सिक्स आ जाएगा, क्लियर है। और इसे आप लोग कैंसिल कीजिएगा ना तो पाई बाई टू आ जाएगा। अब साइन पाई बाई टू का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, क्या होता है, वन होता है। तो ऑप्शन के according option number D is the right answer. And next question, तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देख रहा है। देखिए ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, आप लोग को बोला ए बी का ट्रांसपोज निकालने के लिए, तो काफी इजी क्वेश्चन है ये। चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स आप लोग ए बी का वैल्यू निकालिए, मल्टीप्लाई कीजिए। देखिए ए बी का वैल्यू वन ए, देखिए मैं आगे ए का वैल्यू लिख दिया हूँ, क्लियर है। अब फ्रेंड्स आप लोग देखेंगे बी का वैल्यू क्या दे रहा है, उसके अकॉर्डिंग चलता हूँ। वन मिनट वन, हाँ चलिए, तो देखिए यहाँ पे दिया वन थ्री दिया, यहाँ पे टू और वन दिया, क्लियर है। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये फोर है, ये वन मिनट, हाँ यहाँ पे फोर है, यहाँ माइनस वन है। और आप लोग इसे सॉल्व करना है, तो आप लोग सॉल्व कीजिए तो क्या होगा, फोर होगा माइनस थ्री। अब हम लोग नीचे जाएंगे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, एट लिखेंगे और माइनस वन लिखेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए फोर में से थ्री गया वन और एट में से वन गया तो सेवन आ गया, क्लियर है। ये आपका ए बी का वैल्यू, ये किसका है फ्रेंड्स, ए बी का वैल्यू, लेकिन हम लोग को निकालना है ए बी का ट्रांसपोज के रूप में, ठीक है। तो देखिए हम लोग क्या करें, रो को कॉलम में या कॉलम को रो में बदलेंगे। तो फ्रेंड्स वन और सेवन इसका राइट आंसर होगा, वन और सेवन। तो option number B is the right answer. And very next question is now. देखिए आप लोग के जो मैट्रिक्स दिया है इसका सिंगुलर मैट्रिक्स निकालना है, तो ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे सिंगुलर मैट्रिक्स जब भी निकालने बोलेगा तो फ्रेंड्स इक्वल हम लोग जीरो लेते हैं। तो चलिए हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, two x minus x minus one equal to zero. तो देखिए x minus one equal to zero आ गया, यानी कि एक्स का वैल्यू क्या आ गया, वन। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए आ गया, क्लियर है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोग को क्या निकालना फ्रेंड्स, ए ए का ट्रांसपोज निकालना, ए ए और ए का ट्रांसपोज निकालना। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। देखिए ए का वैल्यू दिया फ्रेंड्स, क्या दिया, देखिए कॉस थीटा दिया है, क्लियर है, और यहाँ पे भी दिया साइन थीटा दिया है, उसके साथ साथ देखिए यहाँ माइनस साइन थीटा दिया है और यहाँ पे फ्रेंड्स कॉस थीटा दिया है, क्लियर है। और आप लोग को यहाँ पे जानना पड़ेगा ए का ट्रांसपोज निकालना, यानी रो को कॉलम या कॉलम को रो में बदलना। तो यहाँ पे लिखिए कॉस थीटा, यहाँ पे आ जाएगा साइन थीटा, फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आ जाएगा साइन थीटा, यहाँ पे आ जाएगा कॉस थीटा। तो इस टाइप से अगर आप सॉल्व कीजिएगा ना तो फाइनली तभी आप लोग का ए एक केस आ जाएगा sine square theta plus cos square theta आ जाएगा। और ऑलरेडी आप लोग जानते हो sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आएगा वन, देखिए इस कंडीशन में आएगा, ठीक है। तो इसको देखा है तो ये आई टू होता है, क्या होता है ये आई टू होता है। तो option number A is the right answer. And very next question, वैसे आप लोग को मैं बताता हूँ जितना इसका स्क्वायर मैट्रिक्स बोलेगा, देखिए यहाँ पे कितना दे रहा है, टू एंड टू का बोल रहा था, तो ये ऑलरेडी आई टू ही होता, क्लियर है। And very next question is now, तो देखिए इसमें आप लोग को निकालना है एक्स का वैल्यू निकालना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करें तो थ्री को वन से गुना किया थ्री और एक्स को एक्स से गुना किया एक्स स्क्वायर हो गया इक्वल टू थ्री को वन से गया थ्री और माइनस क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, क्लियर है। अब देखिए ये कैंसिल हो गया, तो यानी फ्रेंड्स एक्स का वैल्यू कितना आ गया आठ आ गया, एक्स स्क्वायर का वैल्यू आठ आ गया। तो इसका अगर हम लोग तोड़ेंगे तो कितना आएगा plus minus two root two आ जाएगा, ठीक है। तो option number A is the right answer. And very next question, what is the value of k for which the function at x equal to zero. तो फ्रेंड्स में ऑप्शन तो नहीं है, लेकिन देखा जाए तो जब भी ऐसा कंडीशन आएगा तो यहाँ पे टू बाय फाइव ही हो जाएगा, क्लियर है, क्योंकि देखिए रो एंड कॉलम का ही चीज़ है, ठीक है। तो इसका आंसर टू बाय फाइव आएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखिए एक क्वेश्चन आ गया, काफी तगड़ा क्वेश्चन है डिफरेंटेशन का। तो फ्रेंड्स ऐसा क्वेश्चन अगर आप लोग के जब भी आता है तो इम्प्लिसिट सॉल्यूशन के मेथड से आप लोग बनाइएगा, क्लियर है। यानी कि देखिए d y by d x अगर आप लोग को निकालना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन है क्या कीजिएगा ना, या माइनस कीजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को क्या करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंटेशन करना है और फिर नीचे वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंटेशन करना है, तो माइनस दे दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए एक्स के रिस्पेक्ट में अगर डिफरेंटेशन करते हैं तो कॉस का क्या होगा, माइनस साइन एक्स होगा, और ये इधर आएगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम, हम लोग साइन एक्स ले दिए, क्लियर है। अब देखिए वाई का क्या होता है, वन होता है, साइन का क्या होगा, कॉस एक्स होगा, तो ये आपका आंसर हो गया, यानी कि minus sine x into one by cos x. तो option number C is the right answer. And very next question is now, तो सिक्सटीन क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या लिख रहा है। आप लोग को इसमें भी डिफरेंटेशन करना है, तो I hope आप लोग इजी से कर सकते हैं। देखिए आप लोग कुछ नहीं करना, d y by d x का लिख रहा हूँ। अब देखिए डी लिख दिया हूँ, यहाँ पे क्या लिखेंगे लॉग, क्लियर है। अब यहाँ पे क्या दिया फ्रेंड्स, कॉस लिख रहा है, ई पर पावर एक्स लिख रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, लॉग का हो गया, हम लोग यहाँ पे कॉस एक्स का निकालेंगे, यानी कॉस लिखेंगे फिर ई पर पावर एक्स का। ऑलरेडी फिर हम लोग क्या करेंगे, कॉस लिखेंगे ई पर पावर एक्स का, फिर ई एक्स का निकालेंगे। तो फ्रेंड्स अगर इसे आप लोग सॉल्यूशन कीजिएगा, अगर इसे आप लोग सॉल्यूशन कीजिएगा तो आप लोग का जो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, यानी ई आ जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग सॉल्व कर सकते हैं इसे, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आप लोग कॉन्सोनेंट वाला है तो इसमें सिंपल वे में जीरो आ गया इसका आंसर, क्लियर है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन वही आ गया, इम्प्लिसिट फॉर्मूला मेथड से आप लोगों को सॉल्व करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कीजिएगा, देखिए आप लोग को माइनस के रिस्पेक्ट में करना है, आगे ऊपर d y by d x के एक्स के रिस्पेक्ट में करना है। तो एक्स का क्या होता है, वन होता है, और टू वाई का कीजिए तो केवल टू आएगा, यानी कि minus one by two is the right answer.
And next question, slope of the tangent to the curve y equal to sin x at x equal to pi by two. Friends आप लोगों को कुछ नहीं करना, देखिए d y by d x करना है, क्लियर है। अब देखिए डिफरेंशिएशन निकालना है आपका साइन एक्स का, तो डिफरेंशिएशन साइन एक्स का निकालिएगा तो कॉस एक्स आएगा, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करना है पाई बाय टू, तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग जानते हो कॉस नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है जीरो, तो इसका राइट आंसर क्या होगा option number B. And next question, देखिए ये इंटरवल आप लोगों को क्वेश्चन हो रहा है, काफी तगड़ा क्वेश्चन है ये। तो ट्वेंटी का अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा, ये आप लोग का इंटरवल हो रहा है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का सिस्टम हो रहा है, तो इसे आप लोग अगर सॉल्व कीजिएगा ना तो इसका राइट आंसर जो आएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर, देखिए ये जो इसका राइट आंसर है जीरो और टू आएगा, क्या आएगा जीरो और टू। अब देखिए फिर से एक डिक्रीजिंग कंडीशन बोल रहा है, तो डिक्रीजिंग कंडीशन के लिए आप लोगों को सबसे पहले इसका फ्रेंड डिफरेंशिएशन निकालना पड़ेगा, ठीक है। चलिए मैं लिखता हूँ, देखिए डिफरेंशिएशन यानी कि देखिए वाई डैश लिखता हूँ तो क्या आएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आएगा, फिर माइनस ट्वेल्व एक्स आएगा, माइनस सेवेंटी टू आएगा। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब फ्रेंड्स हम लोग ट्वेल्व को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा माइनस सिक्स आएगा, क्लियर है। इसमें फ्रेंड्स सॉल्व कीजिएगा तो x का वैल्यू आएगा माइनस टू और थ्री आएगा, क्या आएगा माइनस टू और थ्री। और हम लोग को डिक्रीजिंग बोल रहा था तो हम लोग क्या करें एक लाइन खींचते हैं, क्लियर है। अब देखिए माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी लेंगे। अब देखिए होपली फ्रेंड्स एक आया था माइनस टू वैल्यू और एक आया था थ्री आया था, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे देखिए अब हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, प्लस हो गया, क्लियर है। आप लोग को क्या बोल रहा है डिक्रीजिंग फंक्शन, ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है फ्रेंड्स डिक्रीजिंग बोल रहा। तो डिक्रीजिंग करता था फ्रेंड्स आप लोग को माइनस वाला देखना है, तो माइनस देखिए माइनस टू और थ्री मारा, तो इसका राइट आंसर जो होगा माइनस टू और थ्री होगा, जो कि ऑप्शन नंबर देखा जाए तो ए में है, क्लियर है। तो राइट आंसर क्या होगा option number A. And very next question is now. तो फ्रेंड्स ट्वेंटी टू क्वेश्चन हम लोग आ चुके हैं, चलिए देखते हैं क्या लिख रहा। देखिए इंटीग्रेशन आप लोगों को करना है, तो इसमें फ्रेंड्स आप लोग कुछ भी नहीं कीजिएगा, सिंपल वे में क्या कीजिए, देखिए ई पर पावर एक्स, देखिए यहाँ पे जो इंटीग्रेशन है आप लोगों को पुट ऑन करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे जो है देखिए ई पर पावर एक्स इंटू एक्स का डिफरेंशिएशन पुट कीजिए टी, आप लोग को क्या करना है you into we का यानी बाय पार्ट्स का यूज करना है, बाय पार्ट्स का यूज करते हुए इसे आप लोग को इंटीग्रेशन करना है। तो जब आप लोग यूज कीजिएगा ना तो सिंपल वे में लास्ट कंडीशन आ जाएगा d t by d sorry d t by cos square t आ जाएगा, ठीक है। अब इसे कीजिएगा तो यहाँ पे क्या होगा सेक स्क्वायर टी आ जाएगा। तो उसे जब कीजिएगा तो फ्रेंड सिंपल वे में इसका जो राइट आंसर आएगा टेन आ जाएगा, क्या आ जाएगा टेन आ जाएगा और एक्स ई पर पावर एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ सम, बना सकते हैं इसे, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये इंटीग्रेशन काफी तगड़ा है, पॉसिबिलिटी पेपर में आ सकता है ये। तो देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन रहता है तो आप लोगों को क्या करना है, ये एनसीईआरटी क्वेश्चन है, तो डी एक्स इक्वल टू हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे सिंपल वे में क्या मानेंगे sine x square x plus cos square x मानेंगे। क्या मानेंगे friends sine square x plus cos square x मानेंगे। ऑलरेडी यहाँ पे क्या दिया, देखिए यहाँ पे दिया हुआ आपका sine square x into cos square दिया है, तो साइन को साइन से डिवाइड करेंगे तो सिंपल वे में आप लोग का आ जाएगा one by cos square x आ जाएगा, क्या आएगा वन बाय कॉस स्क्वायर आ जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे आ जाएगा वन बाय साइन स्क्वायर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर इसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा ना तो सिंपल वे में इसका जो आंसर आएगा tan x minus cot x plus c आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी आ जाएगा।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये भी क्वेश्चन आ गया आई लेट वाला, क्लियर है। तो इसे भी अगर आप लोग सॉल्व कीजिए तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। क्या आएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी आएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन 25, देखिए ये सब इंटीग्रेशन जो है थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए थोड़ा सा यूट्यूब में बताना मेरे लिए पॉसिबिलिटी नहीं है। तो चलिए मैं फिर भी हिंट्स कर रहा हूँ आप लोगों को। देखिए 25 जो क्वेश्चन है इसमें फ्रेंड्स आप लोग को वर्क क्या करना पड़ेगा, देखिए आप लोग को ये यूज करना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें देखना होगा कॉमन क्या ले सकते हैं। तो देखिए कोएफिशिएंट में यानी friends one by nine nine common ले सकते हैं, क्लियर है। अब देखिए आप लोग इंटीग्रेशन करना है, डी एक्स कर देंगे, अगर देखते हैं क्या लिखेंगे फोर बाई नाइन करेंगे तो देखिए एक्स स्क्वायर बचा है। और हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे देखिए फॉर्मूला जब यूज कीजिएगा तो टेन इनवर्स का यूज कीजिएगा। क्या कीजिएगा, टेन इनवर्स का। तो लास्ट टाइम आपका देखिए ये कंडीशन आएगा वन बाय सिक्स, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा ना तो डायरेक्टली तभी आंसर जो आएगा पाई बाय सिक्स आएगा। क्या आएगा फ्रेंड्स, पाई बाय सिक्स आएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें degree of the differential equation बोल रहा, तो ऑलरेडी हम लोग जानते हैं, देखिए एक होता है ऑर्डर, एक होता है डिग्री। तो फ्रेंड्स सबसे पहले डिग्री जो निकालते हैं जिसका ऑर्डर हाईएस्ट होता है उसी का पावर देखा, तो ऑर्डर कितना है थ्री है और इसका डिग्री भी कितना है थ्री, तो option number B is the right answer. अब होमोजीनियस क्वेश्चन के बारे में बोल रहा, तो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ जब भी होमोजीनियस क्वेश्चन बनाते हैं ना तो हमेशा याद रखिएगा वाई is equal to हम लोग पुट करते हैं we x, क्या पुट करते हैं we x. तो option number A is the right answer. And next question is now the general solution of the differential equation. तो फ्रेंड्स ये आप लोगों का जो जनरल सॉरी जनरल सॉल्यूशन इसका जो निकालना है 28 का, तो इससे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो आंसर इसका जो आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा। क्या आएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी आएगा, क्लियर है। And next question is now, देखिए आप लोग को इसमें सॉल्व करना है, यानी कि देखिए ये वेक्टर से क्वेश्चन सही है, ठीक है। तो वेक्टर का क्वेश्चन जो काफ़ी ईजिएस्ट है इसको, तो इससे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो राइट आंसर आएगा 29 का, तो ये भी आएगा पाई बाई थ्री आएगा। क्या आएगा, पाई बाई थ्री आएगा, सॉरी टू पाई बाई थ्री आएगा friends, two pi by three आएगा, क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये वैल्यू निकालना है इसका, तो देखिए यहाँ पे आई ले देंगे, अब जे क्रॉस के है तो J cross K equal to I होता है, अब I dot I equal to one होता है, तो यानी option number C is the right answer. अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा, if a line makes angle 90 degree, 135 degree and 45 degree X Y Z axis respectively, its direction cosine is. तो फ्रेंड्स हम लोग ऑलरेडी जानते हैं डायरेक्शन कोसाइन के लिए फार्मूला क्या होता है, cos alpha, cos beta and cos gamma, clear है। तो कॉस अल्फा यानी कॉस 90 का वैल्यू क्या होता है, ऑलरेडी आप जानते हैं जीरो होता है। कॉस 135 का वैल्यू क्या होता है, minus one by root two होता है। और उसी प्रकार कॉस 45 का वैल्यू क्या होता है, वन बाई रूट टू होता है। तो देखा जाए option number B is the right answer. And very next question is now Cartesian equation of line passing through 0 0 0 5 minus 2 3। तो फ्रेंड्स आप लोग को वर्क करना x माइनस जो आप लोग को पासिंग जो लाइन से करते हैं जीरो, अब यहाँ पे वैल्यू कितना दिया फाइव दिया। इसी प्रकार y माइनस जीरो करना, फिर यहाँ पे वैल्यू दिया कितना माइनस टू दिया, just like same z minus zero by three. तो ये कंडीशन अगर आप लोग देखते हैं तो ऑप्शन नंबर देखिए ध्यान से, option number B is the right answer.
And very next question, distance of the plane two x minus three y plus four z equal to six from the origin. तो फ्रेंड्स आप लोग को ओरिजिन जब भी बोलता है तो यानी x y z equal to zero मान लेना, क्लियर है। तो आप लोग को क्या आएगा, सिक्स आ जाएगा। और यहाँ पे जो दिया सभी का है क्या करते हैं, स्क्वायर कर देंगे। तो टू का स्क्वायर फोर होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है और फोर्टीन का स्क्वायर सिक्सटीन होता है। तो इससे अगर आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो सिक्स बाई ट्वेंटी नाइन आएगा, सिक्स बाई ट्वेंटी नाइन, जो कि ऑप्शन नंबर सी लिख रहा। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चन वो रहा आप लोगों का प्लेन का क्वेश्चन है, two x minus y plus four z equal to five. फिर उसी प्रकार बोला five x minus two y plus ten z equal to six. तो फ्रेंड्स इसे देखिएगा तो यहाँ पे लिखिए मान लो कि टू बाई फाइव लिखते हैं, फिर वाई में minus one by minus two point five लिख रहे हैं, फिर यहाँ पे लिखिएगा फोर बाई टेन लिखेगा। तो इसे रेशियो में लाइएगा ना तो सभी इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो जब भी इक्वल आता है तो उसे हम लोग बोलते हैं पैरेलल, क्या बोलते हैं, पैरेलल। तो ये इक्वेशन पैरेलल का है। And next question, the vector equation of a line pass sorry where Cartesian equation is. तो फ्रेंड्स इसमें आप लोगों को कार्टेशियन इक्वेशन बोल रहा, तो इसका देखा है तो option number A is the right answer होगा, क्लियर है। तो अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए बढ़ते हैं। देखिए इसमें जब भी ऐसा क्वेश्चन बोलेगा ना तो देखिए आर का जो कंडीशन होता है, देखिए आगे ए लिखते हैं प्लस लैम्डा बी लिखते हैं। तो ए निकालने के लिए क्या करते हैं, ये जो ऊपर वाला वैल्यू दिया था उसी को हम लोग माइनस को हटाते हैं। तो माइनस देखिए फाइव आई हो जाएगा, माइनस टू जे हो गया, प्लस थ्री के हो गया, यानी कि वेक्टर फॉर्म में करते हैं। फिर देखिए लैम्डा निकालेंगे, अब बी का वैल्यू जो आप लोग का डायरेक्शन रेशियो में दिया यानी आई लिख देंगे प्लस टू जे लिख देंगे माइनस फाइव के। तो फ्रेंड इसे सॉल्व करने पे हम लोग को ऑप्शन नंबर सी आया आंसर, क्या आया देखिए बी आ गया, five i minus two j plus three, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, ठीक है। And next question, a pair of dice are rolled, the probability of obtaining an even prime number on each die. तो फ्रेंड्स आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा इवन प्राइम नंबर ना ओनली वन होता है, यानी एक ही होता है, जो कि होता है दो। तो इसकी संख्या जो होता है केवल एक बार आता है, ठीक है। और ये जब डाइस को अगर रोल करते हैं तो हम लोग ये कितना प्राप्त होगा, थर्टी सिक्स प्राप्त होगा, क्लियर है। तो इसका राइट आंसर क्या वन बाई थर्टी सिक्स होगा। तो राइट आंसर क्या वन बाई थर्टी सिक्स हो गया। And very next question is now, तो देखते हैं क्या लिख रहा, तो चलिए देखते हैं। A family has two childrens, what is the probability that both the children are boys given that at least one of them is a boy. तो फ्रेंड्स टू चिल्ड्रन, तो देखिए पॉसिबिलिटी है कि बॉय बॉय भी हो सकता है, या फिर बॉय गर्ल हो सकता है, या फिर गर्ल बॉय हो सकता है, या फिर गर्ल गर्ल हो सकता है, क्लियर है। अब देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स इसमें बोला बहुत चिल्ड्रंस आर बॉय, तो मान लीजिए बहुत चिल्ड्रंस आर बॉय मान ए मानते हैं, तो देखिए कंडीशन एक यानी एक आ रहा, अब यानी कि देखिए इसमें अगर हम लोग निकालेंगे दोनों बॉय होने के लिए यानी बी बी यानी एक ही कंडीशन आ रहा है, क्लियर है। अब एक और निकालते हैं, मान लो उसको भी मान लिए, उसके लिए बोला at least one of them is boy. तो देखिए एक एटलीस्ट में आपको निकालना है, तो देखा जाए तो एक इसमें भी एक हो जाएगा, इसमें भी एक हो जाएगा, इसमें भी एक हो जाएगा, तो टोटल तीन आ जाएगा, ठीक है।
अब इसमें इंटरसेक्शन कीजिए ना तो बी बी आपका इंटरसेक्शन होगा। तो देखिए आप लोग को यहाँ पे क्या करना है, देखिए पी ए बाई बी का फार्मूला यूज करना है, क्लियर है। तो ऑलरेडी आप लोग यूज किए करने आते होंगे। देखिए इसका फार्मूला ये होता है P A intersection B by probability of B. तो फ्रेंड्स इसे अगर सॉल्व कीजिएगा ना तो पी इंटरसेक्शन बी का वैल्यू आया था बी बी और बी का वैल्यू आया था थ्री, तो इसका राइट आंसर क्या होगा वन बाई थ्री। काफी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन था ये, काफी कॉम्प्लेक्स का क्वेश्चन था ये, तो इसे याद रखिएगा, ठीक है। And very next question is now if देखिए if A and B are independence events then which one is true. तो इंडिपेंडेंस इवेंट सभी बोले तो आप लोग फार्मूला याद रखिएगा P A intersection B इसका होता है फ्रेंड्स दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि probability of A cross probability of B का यूज करते हैं, ठीक है। तो option number D is the right answer. इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, बी को आने आगे होने से कोई दिक्कत नहीं है। तो देखा जाए तो आंसर होगा option number D. And very next question is now. तो देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन काफी तगड़ा लिख रहा है, ये प्रोबेबिलिटी ऑफ लिख रहा है, ई डैश है ये, देखिएगा ध्यान से, ई डैश बाय ई लिख रहा, सॉरी एफ है यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ एफ है, तो आप लोगों को सॉल्व करना है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ लिखिएगा, देखिए ई डैश लिखिएगा, इंटरसेक्शन एफ लिखिएगा, क्लियर है। अब यहाँ पे आप लोग को लिखना है प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ का यूज करना, ठीक है। तो देखिए इसे अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स आप लोग को क्या करना है, देखिए इसमें आप लोग इंटरसेक्शन, अभी इंडिपेंडेंस का मैं कंसेप्ट बताया था, तो इसके लिए आप लोग ये लिख सकते हैं, देखिए मैं लिख देता हूँ कलर चेंज करके, प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ डैश लिखिएगा, क्रॉस प्रोबेबिलिटी ऑफ ई एफ लिखिएगा, सॉरी ये ई डैश है। अब यहाँ पे लिखिएगा तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ये एफ है, ठीक है, ये एफ है, ये ये कैंसिल हो गया, तो बचा क्या प्रोबेबिलिटी ऑफ ई डैश, क्या बचा friends probability of E dash बचा, ठीक है। अब इसे सॉल्व कीजिए तो one minus probability of E निकलेगा, क्या बचेगा one minus probability of E. तो ऑप्शन नंबर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया, option number A is the right answer. And very last question is now a box containing, देखिए इसके बाद फिर मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा। देखिए a box containing hundred bulbs जिसमें टेन क्या डिफेक्टिव्स है, are probability that of a sample of five bulbs are non defectives. तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए डिफेक्टिव कितना टेन है आउट ऑफ हंड्रेड, तो ये पी का वैल्यू अगर निकालते हैं तो वन बाई टी आ गया, क्लियर है, यानी पी का value one by P ten आ गया। अब ये क्यू का अगर निकालेंगे ना तो कितना आ गया नाइन बाई टेन आ गया, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन क्या बोला ना, देखिए डिफेक्टिव, तो डिफेक्टिव्स के बारे में बोला ना, तो आप लोग क्या करना नाइन बाई टेन लिखना, ठीक है। आप कितना बोल रहा है फाइव के बारे में बोल रहा, तो ऊपर फाइव दे देना है, तो ऑप्शन नंबर सी। ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन का यूज किया गया। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा फोर्टी क्वेश्चन, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अब ऐसे आप लोग क्वेश्चन में देख लिख सकते हैं किस टाइप से पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है। तो ये बीपीएससी टायर थ्री के लिए काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, ये आप लोग देख लीजिए। और फ्रेंड्स हो सके तो खुद प्रैक्टिस करके बनाने का प्रयास कीजिए, मैं केवल आप लोगों को क्वेश्चन दिखाने आया था और कुछ नहीं। चलिए थैंक यू सो मच, हमारे चैनल में इसी प्रकार बने रहे। Thank you so much.